Hello friends, आज हम बनाएंगे ओट्स की रेसिपी जो कि healthy के साथ साथ tasty भी है। तो यहाँ मैंने लिया है मसाला ओट्स। सबसे पहले अगर आपने अभी तक हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। तो आज मैंने जो ओट्स बनाया है बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है और बहुत ही कम तेल में बनाया है और इसमें बहुत सारा मैंने वेजिटेबल भी डाला है। तो यहाँ मैंने लिया है एक कटोरी मसाला ओट्स, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज, बंद गोभी, गाजर, एक हरी मिर्च, लहसुन की कली। गैस पर मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है। अब इसमें मैं तीन चार टेबल स्पून डाल रही हूँ सरसों तेल। आपके पास जो भी हरी सब्जी है आप वो सब्जी डाल सकते हैं, जैसे शिमला मिर्च, गाजर, बंद गोभी, फूल गोभी, मटर, आप कोई भी सब्जी इसमें डाल सकते हैं। तो हमारे पास जो सब्जी अवेलेबल था मैंने वो सब्जी डाला है। तेल हमारा अब गर्म हो गया है तो मैंने इसमें डाला है एक मिर्च और बारीक कटा हुआ प्याज और लहसुन। इसे मैंने दो मिनट तक के लिए हल्का सा भून लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बंद गोभी, गाजर। इसे हमें दो मिनट तक लगातार चलाते रहना है मीडियम फ्लेम पर। फिर इसमें मैं, मैं ऐड करूँगी शिमला मिर्च और टमाटर। इस तरीके से अगर आप ओट्स बनाएंगे तो बच्चे सब्जी के साथ ओट्स को काफ़ी पसंद से खाएंगे। तो प्लीज़ एक बार हमारे इस पूरी वीडियो को देखें और इस तरीके से ओट्स ज़रूर बनाएं। शिमला मिर्च टमाटर डालने के बाद हमें इसे फिर से दो मिनट के लिए भून लेना है। अब मैं इसमें नमक हल्दी डालकर पाँच मिनट के लिए ढककर छोड़ दूंगी लो फ्लेम पे। हमारा ओट्स दस मिनट में बनकर तैयार हो गया है। यहाँ मैंने बहुत ही कम तेल का यूज किया है। तो सब्जी हमारा अब सॉफ्ट हो गया है। इसमें मैंने ओट्स डाल दिया है। ओट्स डालने के बाद हमें एक मिनट तक इसे सब्जी के साथ अच्छी तरह से मिला लेना है। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। यहाँ मैंने एक कटोरी ओट्स लिया है तो उसमें मैं उसी कटोरी से दो कटोरी पानी डाल रही हूँ और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर मैं खोलने के लिए छोड़ दूँगी।
हमारा ओट्स दो मिनट में खौल गया है। अब मैं इसका फ्लेम लो कर दूँगी और इसे पाँच मिनट तक के लिए अच्छी तरह से पका लूँगी। पाँच मिनट हमारा हो गया है। अब मैंने इसमें एक चम्मच देसी घी डालकर थोड़ी देर के लिए ढककर छोड़ दिया है। हमारा ओट्स बनकर तैयार हो गया है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को बहुत सारा प्यार दें और ओट्स का आनंद लें। धन्यवाद।